जय हिंद। हम बात करेंगे सीजीएल 2024 की एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में है, वो है टीचर्स का सिलेक्शन। देखो, अगर तुम्हें सीजीएल की तैयारी करनी है तो तुम चाहे किसी लेवल पे बैठे हो, सेल्फ स्टडी ज़रूरी है, लेकिन सेल्फ स्टडी के साथ टीचर बहुत ज़रूरी है। बात को समझो, टीचर इन द सेंस कि किस टीचर से तुम्हें कौन से टॉपिक पढ़ने, किस टीचर की पढ़ाई तुम्हें समझ में आ रही है, या कौन सा टीचर ऐसा है जो जो ज़रूरी नहीं वो भी पढ़ा दे रहा है। तो इस चक्कर में क्या होता है, अगर तुम्हारा टीचर सही नहीं है, जो तुमने टीचर चूज़ किया अपने लिए, अगर वो सही नहीं है, पूरी तैयारी डिस्टर्ब हो सकती है। तीन स्टेप में समझाएंगे कि टीचर को हमें कैसे चुनना है, ठीक है। सबसे पहली चीज़ देखो, अक्सर जो तुम लोगों को टीचर चाहिए होते हैं वो मैथ और इंग्लिश के चाहिए होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ जो है, अगर तुमने किसी भी टीचर की हाइप बनती हुई देखी है कि वो बहुत हाइप में है, मतलब कि लोग उसकी डिमांड कर रहे हैं, वो टीचर चाहिए वही, तो वो टीचर कभी तुम अपने हिसाब से उस टीचर को चूज़ मत करना। हमने बहुत सारे ऐसे सिलेक्शन देखे हैं जहां पे वो टीचर सिर्फ तीन से चार बच्चों को पढ़ा रहा था, चारों के सिलेक्शन हो गए। मेरे कहने का मतलब ये है, कई बार क्या होता है कि एक माहौल क्रिएट किया जाता है, रील्स हैं, शॉर्ट्स हैं, एडिटिंग के जरिए एक माहौल बनाया जाता है उस टीचर के लिए कि ये टीचर तो इससे ऊपर कोई टीचर है नहीं, और उस टीचर के माहौल को बनते हुए देखते लड़के वहाँ से बैच खरीद लेते हैं। तो कभी भी टीचर की जो सोशल अपीयरेंस है उसके ऊपर उसको चूज़ मत करो। Social appearance in the sense, वो यूट्यूब के रील कैसे बना, वो शॉर्ट्स कैसे बना रहा है, वो रील कैसे बना रहा है ना, इस पर मत जाओ। सबसे पहली चीज़ तो यही है कि जो ज़्यादा रील्स और शॉर्ट्स बना रहा है उस पर ध्यान मत दो। दूसरा काम देखो क्या होता है, टीचर दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं बेसिक से पढ़ाने वाले और एक होते हैं सीधे एडवांस लेवल पे पहुंचाते हैं, ठीक है। लेकिन आज के टाइम की हार्ड ट्रुथ ये है कि जो एडवांस लेवल से शुरू करते हैं या फिर एडवांस लेवल का पढ़ाते हैं, सिलेक्शन आजकल वही होते हैं अधिकतर, क्योंकि बेसिक पूछता है एसएससी, वो एडवांस के थ्रू होके जाता है। बेसिक के क्वेश्चन तुम्हें देखने को जरूर मिलेंगे, लेकिन वो एडवांस के तरीके होते हैं। अब यहाँ पे कुछ टीचर हैं, नाम देखो हम किसी का नहीं ले सकते, कुछ टीचर जो बेसिक से पढ़ाते हैं उनको सिलेबस खत्म करने में आठ महीने लग जाता है, क्यों? वो जीरो से लेके चलेंगे। जो एडवांस से पढ़ाते हैं उनको चार महीने में वो कोर्स निपटा देते हैं। तो हम ये कहेंगे जो बेसिक है अपना वो तुम खत्म कर लो किसी किताब से, हर किताब में बेसिक तो खत्म हो ही जाता है। उसके बाद टीचर तुम ये चूज करो। अब एडवांस पढ़ाने के सबसे अच्छे उदाहरण हैं, हम अगर बताएं, मेरे फेवरेट हैं ये गगन प्रताप सर। तो हम इनको खैर नहीं बोलते हैं, भैया बोलते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि जैसे अपना वो बात मेरी नहीं होती है, ठीक है। तो एडवांस जो एडवांस मैथमेटिक्स की बात नहीं कर रहे हैं, हम एडवांस लेवल की बात कर रहे हैं, ठीक है। बेसिक अपना किताबों से पढ़ लो, फॉर्मूला रट लो, जो भी करना वो कर लो। उसके बाद इनका बैच खरीदोगे तो ये एडवांस लेवल से पढ़ाना शुरू करते हैं। मतलब कई बार होता है, ये हमने भी देखा है कि कई लोगों को इनकी पढ़ाई समझ में नहीं आती, ऊपर से चली जाती है। और यकीन मानो अगर तुम्हें इनकी पढ़ाई समझ में नहीं आ रही है तो कहीं ना कहीं तुम्हारा जो रिजल्ट है वो डिस्टर्ब होगा। क्यों? क्योंकि ये एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाते हैं, जितनी भी हमने इनकी पढ़ाई देखी है, बिल्कुल हम दिल से बता रहे हैं, कोई पेड प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तीसरी चीज़ अगर कोई भी टीचर, कोई भी टीचर यूट्यूब पे सिर्फ बैच बेचने के लिए आ रहा है, तुमने देखा होगा बहुत से टीचर हैं यूट्यूब पे आते हैं, सिर्फ वो पाँच मिनट का कुछ भी तुम्हें समझाएंगे और छठवें मिनट से अपनी ऐड लगाना चालू कर देते हैं। वो टीचर नहीं है, वो बिजनेसमैन है, ठीक है। तुम जितने भी बड़े एजुकेटर्स देखोगे, टीचर देखोगे, चाहे वो तुम अभिनय मैथ्स को देख लो सर को जो है, चाहे तुम गगन प्रताप को देख लो, चाहे तुम राकेश यादव सर को देख लो, चाहे तुम नीतू मैम को, इन लोगों ने अपने फ्री कोर्सेज इतने डाल रखे हैं यूट्यूब पे कि अगर तुम उन्हीं को पढ़ लेते हो सिलेक्शन हो जाएगा। समझ रहे बात को? उन्हीं को पढ़ लोगे तो सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद भी लोग पेड बैच ज्वाइन करते हैं क्योंकि पेड, पेड बैच जो होता है वो सिस्टमेटिक होता है। इसका मतलब ये नहीं है इन्होंने सिर्फ पेड बैच के लिए ही पढ़ाया है, नहीं, अगर ये फ्री में इन्होंने जो पढ़ाया है अगर उतना भी कोई ढंग से पढ़ ले तब भी सिलेक्शन ले सकता है। तो इस तरीके के टीचरों को चुनो जो कि सिर्फ प्रमोशन करने के लिए यूट्यूब पे ना आए। आज एग्जामपुर का हाल बहुत बुरा है, कहना नहीं चाहिए, लेकिन आज उनके हाल बुरे होने की वजह एक ये है कि उन्होंने सबसे ज़्यादा प्रमोशन पे ध्यान दिया है, अपने बैच बेचने पे ध्यान दिया है पहले दिन से ही। जबकि टीचर उस जो एग्जामपुर की टीम थी, टीचर वर्ल्ड क्लास थे, किसी के पास ऐसे टीचर नहीं थे, लेकिन आज देख रहे हो एक भी टीचर सही ढंग का बचा नहीं है, ठीक है। तो इसलिए कह रहे हैं तुम लोग टीचर इस तरीके से चुनो। Ram Ram, जय हिंद।